नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, किचन हमारे घर के लिए कितना महत्वपूर्ण जगह है ये तो बताने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन दोस्तों इसमें बिजली कनेक्शन करते समय बहुत ही सावधानी बरतनी पड़ती है, क्योंकि बहुत सारे हमारे किचन के अप्लायंस होते हैं जो कि इलेक्ट्रिसिटी से चलते हैं, लाइटिंग है, एग्जॉस्ट फैन है, फिल्टर के लिए, हर एक चीज़ के लिए दोस्तों आपको जो है वो बिजली का कनेक्शन देना रहता है, तो इसमें गलती की कोई गुंजाइश नहीं रहती। दोस्तों किचन में आग और पानी का उपयोग तो सदियों से होते आ रहा है, लेकिन अभी हमें बिजली को भी इस तरीके से एडजस्ट करना पड़ता है ताकि किसी अनहोनी को टाला जा सके और साथ ही साथ दोस्तों लाइफ को इजी बनाया जा सके। हमेशा मेन बोर्ड जो रहेगा एंट्री गेट के पास लगवाइए और बेसिन से इतना दूर रखवाइए कि उसका छींटा भी दोस्तों स्विच बोर्ड वगैरह पे ना पड़ पाए। आप देख सकते हैं दोस्तों स्विच बोर्ड के सीधे ऊपर देखेंगे लिंटेल लेवल से ऊपर एक सर्कुलर दिया हुआ है, यहाँ पे लाइट लगा सकते हैं, बल्ब लगा सकते हैं। सीलिंग में आप पे डिपेंड करता है दोस्तों कि आप कितना खर्च करने वाले हैं, एक बल्ब भी लगा सकते हैं या फिर दोस्तों कॉर्नर पे भी बल्ब वगैरह लगाया जा सकता है। बहुत से लोग फॉल सीलिंग करवाते हैं तो उनकी बात ही अलग है, वो चाहे कितना भी बल्ब सीलिंग पे लगवा। दोस्तों इस वीडियो में मैं उन्हीं पॉइंट के बारे में बात करने वाला हूं जो एक्चुअल में किचन में आवश्यकता पड़ती है। कोई फिजूल खर्ची की मैं बात इसमें बिल्कुल भी नहीं करने वाला हूं, तो वीडियो पे बने रहिए। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को एक लाइक अवश्य अपने तरफ से दे सकते हैं। दोस्तों आप जिस तरीके से देख सकते हैं स्लैब में कटिंग किया गया है, यहाँ पे सिंक का जगह है, यानी कि यहाँ पे बेसिन लगाया जाएगा और इसके ऊपर दोस्तों दो कटिंग आपको दिख रहा है कि एक गर्म पानी के लिए और एक नॉर्मल पानी के लिए है। मतलब कि हमें यहाँ पे हीटर के साथ साथ दोस्तों जो है वो फिल्टर का भी पॉइंट देना आवश्यक है। तो हीटर और पॉइंट के लिए एक एक दोस्तों फाइव पिन देंगे, यानी कि यहाँ पे फोर मॉड्यूल का दोस्तों एक स्विच बोर्ड लगाना जरूरी है जिसमें कम से कम दो फाइव पिन लग सके। आप चार मॉड्यूल के जगह में दोस्तों सिक्स मॉड्यूल, छः मॉड्यूल वाला स्विच बोर्ड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब दोस्तों आते हैं लिंटेल लेवल के ऊपर में आपको क्या करवाने हैं कि यहाँ पे जैसे कि एग्जॉस्ट फैन के साथ साथ बहुत से लोग चिमनी भी लगवाते हैं। ये एग्जॉस्ट फैन तो बहुत समय से चलता आ रहा है, लेकिन लेटेस्ट में चिमनी चला है दोस्तों, तो यहाँ भी कम से कम फोर या सिक्स मॉड्यूल का स्विच बोर्ड आपको चाहिए ही चाहिए। आपको अगर सिर्फ एग्जॉस्ट फैन चलाना है ये सर्कुलर काफ़ी है, वरना दोस्तों एग्जॉस्ट फैन के साथ साथ चिमनी भी लगाना है तो चार या छः मॉड्यूल वाला स्विच बोर्ड आपको उस जगह पे इंस्टॉल करवाना ही होगा। अब आते हैं नीचे में। दोस्तों नीचे में मैं आपको बता दूं, स्लैब के ऊपर में देख सकते हैं, स्लैब से लगभग लगभग कम से कम एक फीट की ऊंचाई के ऊपर दोस्तों आपको क्या करना है कि जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं ये जगह चूल्हे का है, जो खिड़की वाला जगह होता है ना, उस जगह पे चूल्हे का है। तो अब इलेक्ट्रिक चूल्हे भी आ गए हैं दोस्तों मार्केट में, इसलिए इसके लिए भी आपको बिजली कनेक्शन देने की आवश्यकता पड़ती है। तो उसके लिए यहाँ पे देख सकते हैं सिक्स मॉड्यूल का यहाँ पे जो है वो स्विच लगाया गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे भी सिक्स या फिर एट मॉड्यूल का स्विच लगवाइए ताकि जो भी आपका मिक्सर ग्राइंडर या फिर अलग-अलग किचन अप्लायंस होते हैं उनको डायरेक्टली इन दोनों स्विच बोर्ड के मदद से चलाया जा सके। इसमें सिक्स या एट मॉड्यूल इसलिए बोल रहा हूँ दोस्तों चूँकि आपको पिन के अलावे स्विच भी देने होते हैं, चूँकि इसमें छोटे-छोटे अप्लायंस को भी चलाना होता है। तो ये चीज़ें हो गई। अब चलिए ऊपर की तरफ देखते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों इस वाले दीवार पे भी एक आपको कम से कम लाइट की व्यवस्था यानी कि बल्ब की व्यवस्था करवा लेनी है। तो दोस्तों सीलिंग में बल्ब रहेगा, दीवार के साइड वाले दीवार पे दोस्तों बल्ब आपको लगवाना है, सामने वाला दीवार में आपको बल्ब इंस्टॉल नहीं करवाने हैं, उसका ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला नहीं है। दोस्तों एक चीज़ हमेशा याद रखिए कि कभी आपको ये चीज़ें सोच करके नहीं चलना है कि आज हमारे घर में ये अप्लायंस नहीं है तो कल को नहीं हो सकते हैं या फिर हमें ये इस्तेमाल में नहीं लेने हैं। वो आज न कल आपके पास पैसा आएगा तो उस अप्लायंस की दोस्तों डिमांड बढ़ेंगी और आप वो खरीदेंगे, लेकिन उस समय अगर आपके पास दोस्तों बिजली कनेक्शन उसके लिए नहीं होगा तो फिर से टाइल्स लगा हुआ या फिर पुट्टी किया हुआ जगह को तोड़ना उखाड़ना ये चीज़ें बहुत खर्चीली हो जाती है। और पाइप और साथ ही साथ दोस्तों जो स्विच बोर्ड है वो बहुत ज़्यादा महंगे तो है नहीं, तो इसलिए आप ऑप्शन ले करके चलिए, कल को पैसा आएगा अप्लायंस आएंगी तो किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर दोस्तों kitchen में फ्रिज रखना चाहते हैं, जो कि आजकल बहुत से लोग रखते हैं, अगर आपके पास जगह है kitchen में उतना तो फ्रिज के लिए भी अलग से पॉइंट दिलवाया जा सकता है। और आप एक काम कर सकते हैं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं ताकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक बिल्कुल पहुंचती रहे। फिर मिलते हैं, नमस्कार।